हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? Dosa तो आप सबने बहुत बार खाया होगा, लेकिन आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ एक ऐसा अमेजिंग सा Dosa और उसके साथ मैं बताने वाली हूँ आपको प्रीमिक्स का पाउडर। मतलब आप Instant Dosa फटाफट से बना लेंगे जब भी आपका मन करे, ना भिगाने का झंझट, ना फर्मेट करने की परेशानी, और साथ में इंस्टेंट भाजी बनाने का ऐसा कमाल का तरीका कि आप देखते ही ज़रूर बनाने दौड़ पड़ेंगे। तो चलिए फटाफट से बनाते हैं इस डोसे को और आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा crispy सा हमारा ये Dosa बनकर तैयार हुआ है। तो मैंने बनाया है ये pav bhaji dosa. आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही अच्छा और कुरकुरा बनकर तैयार होता है। आप टेक्सचर देख सकते हैं कि कितना अच्छा Dosa हमारा बनकर तैयार हुआ है। पसंद आए तो share like ज़रूर करें और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए सबसे पहले हम बना लेते हैं प्रीमिक्स। Dosa का प्रीमिक्स आज मैं आपको बताने वाली हूँ। इसके लिए मैंने नॉर्मल जो डोसे वाले राइस होते हैं, ये परमल राइस या जो भी आपके पास नॉर्मल सस्ते वाला राइस हो वो ले लें। वो मैंने ले लिया एक कप। इसमें मैंने डाल दिया वन फोर्थ कप पोहा, दो बड़े चम्मच उड़द की दाल, दो चम्मच चना दाल और अब मैं इसमें डाल दूँगी आधा छोटा चम्मच मेथी दाना। बस अब आपको करना क्या है, गैस पर रख लेनी है एक कढ़ाई और इस सारे मिक्स को उसमें डाल देना है और लो टू मीडियम फ्लेम पर आपको चार से पाँच मिनट इन सारी चीज़ों को भून लेना है, जिससे क्या होगा, इनका मॉइस्चर भी निकल जाएगा। मतलब जो राइस हैं जब वो भुन जाते हैं तो उनके ऊपर एक हल्की सी वाइट कोटिंग आने लगती है। आपको तब तक इन्हें भूनना है और बस ध्यान रखना है कि गैस का फ्लेम आपको बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं रखना है। तो देखिए चावल के ऊपर एक हल्की सी वाइट सी कोटिंग, मतलब उनका कलर चेंज होकर एकदम वाइट जैसा हो गया है। तो बस अब गैस का फ्लेम बंद कर दें और इसे पूरी तरह ठंडा कर लें। और जब ये मिक्स पूरी तरह ठंडा हो जाए, आप इसे डाल लें एक मिक्सी के जार में और पहले इसका एक फ़ाइन सा पाउडर पीस लें। ध्यान रखना है कि पाउडर अच्छे से फाइन पीसना है। तो अभी आप देख सकते हैं कि इसका पाउडर दरदरा था। इस समय मैं इसमें ऐड कर रही हूँ वन फोर्थ कप सूजी। सूजी मैंने इस समय इसलिए डाली क्योंकि अब सूजी भी इसके साथ पिस जाएगी। तो देखिए मैंने इसका एक फाइन सा पाउडर तैयार कर लिया है। अब ट्रांसफ़र कर लूँगी एक बाउल में। हम लोग कई बार ऐसी जगह रहते हैं कि जहाँ ये जो इसका इंस्टेंट मिक्स है वो भी नहीं मिल पाता। अब इसमें डाल दिया मैंने आधा चम्मच नमक और वन फोर्थ चम्मच से भी कम बेकिंग सोडा। तो और रेडीमेड मिक्स भी नहीं मिलता। तो ये हमारा इंस्टेंट सा प्री मिक्स तैयार है। इससे जब आपका मन करे आप फटाफट से crispy dosa बना सकते हैं। तो इसे भर लिया मैंने एक कंटेनर में और कंटेनर में भर के आप स्टोर करेंगे, ये कभी तक भी ख़राब नहीं होता। तो लीजिए हमारा प्री मिक्स भी तैयार हो चुका है। अब इसमें से मैंने ले लिया एक कप पाउडर और इसमें डाल दी आधा कप दही। पहले अच्छे से कर लिया मिक्स और अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए मैं इसका एक सॉफ्ट सा बैटर बना लूँगी। पानी आपको थोड़ा ज़्यादा डालना है क्योंकि ये सारी चीज़ें अभी कच्ची थी तो फूलेंगी तो काफ़ी सारा पानी एब्जॉर्व करेंगी। बस इस चीज़ का ही आपको ध्यान रखना है। पहले मैंने इस वाले डोसे को खुद बना के ट्राई किया, तभी मैं आपसे recipe शेयर कर रही हूँ। बहुत ही अच्छा और crispy dosa आपका बनकर तैयार होगा।
तो देखिए, मैंने इसका पानी डालते हुए एक बैटर जैसा बना लिया है। बस अब आपको करना क्या है, आपको इसे 10 से 15 मिनट रेस्ट के लिए छोड़ना है। बस उतना रेस्ट काफ़ी रहेगा। तो देखिए, अभी मैंने जस्ट ऐसा बैटर बनाया है और मैं इसे रख देती हूँ, बाद में ज़रूरत होगी तो हम पानी ऐड कर लेंगे। तो आज क्या हुआ, रात मैंने बनाई थी मिक्स सब्जी और मेरे पास ये मिक्स सब्जी बची हुई रखी थी। तो मुझे आया एक आइडिया कि क्यों ना मैं इसकी pav bhaji बना लूँ। तो मैंने एक प्याज काट ली, एक छोटी सी शिमला मिर्च बारीक बारीक काट ली और अब आपको मैं मिक्स सब्जी से नॉर्मल से एकदम टेस्टी सी भाजी बनाने का तरीका बताऊंगी। तो मैंने एक कढ़ाई में दो चम्मच ऑयल डाला, जैसे ही ऑयल गर्म हुआ एक पिंच हींग डाल दिया और आधा चम्मच जीरा डाल दिया। जीरे के चटकते ही मैं मैं इसमें डाल दूंगी कटी हुई प्याज और शिमला मिर्च और अब हमें इन्हें भून लेना है। जैसे हम जनरली छौंक में प्याज भूनते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से। यकीन मानिए कोई बता ही नहीं पाएगा कि आपने इस भाजी को बची हुई सब्जी से बनाया है। बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। जैसे ही प्याज और शिमला मिर्ची भुने, आप इसमें डाल दें एक टमाटर। ये मेरे पास बड़े साइज़ का टमाटर था, छोटे हों तो दो डाल दें। और अब डाल दें कुछ मसाले, तो थोड़ा सा नमक, आधा छोटा चम्मच हल्दी का पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर और ये एक बड़ा चम्मच मैंने डाल दिया pav bhaji का मसाला। और सारी चीज़ों को अच्छे से भूनें जब तक टमाटर अच्छे से मैश ना हो जाएं। तो देखिए दो तीन मिनट में ही टमाटर काफ़ी अच्छे से पक चुके हैं। और अब इसमें आपको डाल देनी है वो सब्जी जो मेरे पास रखी थी। और सब्जी डालने के बाद अच्छे से पहले कर लें मिक्स और उसके बाद अब ले लें एक pav bhaji मैशर और थोड़ा सा पानी डालें और इसको एकदम सारी चीज़ों के साथ अच्छे से मैश कर लें। तो बिल्कुल हमारी बहुत ही टेस्टी भाजी बनकर तैयार होगी। फिर भी अगर आपके पास, मेरे पास तो सब्जी बची रखी थी, अगर आपके पास ना हो तो मैं आई बटन में pav bhaji बनाने का लिंक शेयर कर रही हूँ, तो आप वहाँ पर जाकर चेक करके भी बना सकते हैं। तो देखिए मैंने अच्छे से सारी चीज़ों को कर लिया मैश और अब इसमें मैं डाल दूँगी थोड़ा सा पानी, क्योंकि अब मैं इसे पकाऊंगी तो थोड़ा सा और गाढ़ी होगी ये, तो पानी आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, जैसे भी आप ग्रेवी की कंसिस्टेंसी रखना चाहते हैं। और बस अब इसे ढककर लो फ्लेम पर तीन से चार मिनट आप पकने दें, आपकी भाजी तैयार हो जाएगी। तो देखिए मैंने इसे तीन से चार मिनट पका लिया क्योंकि ऑलरेडी पकी हुई सब्जी थी और हमारी जो ये बहुत ही टेस्टी सी भाजी तैयार हो चुकी है। आप इसका टेक्सचर कलर देख सकते हैं, कोई बता ही नहीं पाएगा कि आपने इसे बची सब्जी से बनाया है। तो चलिए अब अपने बैटर को भी चेक कर लेते हैं। तो हमारा ये बैटर काफ़ी अच्छे से फूल चुका है, मतलब हमारे चावल दाल सब फूल गए हैं और थोड़ा गाढ़ा हो गया है। अब आप इसमें डाल दें पानी और आपको इसका एक मतलब जैसे नॉर्मल डोसा का बैटर होता है बिल्कुल वैसा ही डो बैटर बना लेना है, जिससे हम जब इसे तवे पर स्प्रेड करें तो बहुत ही आसानी से ये स्प्रेड हो जाए। तो आपको थोड़ा सा लूज़ बैटर ही रखना है।
तो देखिए मैंने इसे थोड़ा सा मिक्स करते हुए हल्का सा फेट जैसा लिया है और आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा बैटर हमारा बनकर ये तैयार हो गया है। तो चलिए फटाफट से बना लेते हैं डोसा। तो मैंने रख लिया एक तवा और ये मेरा नॉन स्टिक तवा था, मैंने ऑयल वगैरह कुछ नहीं लगाया है। और इस तरीके से एक से दो लैडल मैंने बैटर डाला और आराम से इस तरीके से घुमाते हुए डोसे को जितना बड़ा बनाना है उतना बड़ा मैंने इसको फैला लिया। और अब इसको आपको पहले सिकने देना है। जब ही आपको लगे कि ऊपर से थोड़ा सेटल नज़र आने लगा है, तब इस पर हल्का सा ऑयल लगाएँ और ऑयल लगाने के बाद इसके ऊपर लगा दूँगी मैं भाजी। तो आज मैं बनाने वाली हूँ pav bhaji dosa, जो बहुत ही यम्मी और एकदम अलग टेस्ट का बनकर तैयार होगा। मतलब आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही tasty बनकर तैयार होता है। तो अब भाजी मैंने लगा दी और जब इसने किनारों को छोड़ दिया तो देखिए हमने इस डोसे को इस तरीके से रोल कर लिया और आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा crispy सा भाजी डोसा हमारा ये बनकर तैयार हुआ है। मैंने एक और को डाल लिया था मतलब जब आप एक बार सेकना स्टार्ट करेंगे तो फटाफट से आपके ये जो डोसे हैं वो बनते चले जाएँगे। तो लीजिए हमारा एक और डोसा तैयार है। तो चलिए कर लेते हैं सर्व। अब मैंने इसे सर्व कर लिया chutney के साथ। इस chutney का लिंक भी मैं आई बटन में दे दूँगी, मेरे चैनल पर अपलोड है। ये दो फ्लेवर की chutney एक ही में मिक्स है। तो देखिए हमारा tasty सा डोसा तैयार है। अगर आपको मेरी ये recipe अच्छी लगी हो तो प्लीज़ like और share ज़रूर करें और अपना अनुभव मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। और पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें tasty सा भाजी डोसा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर एक नई recipe के साथ। धन्यवाद।